राजधानी में खुशी की लहर फैली हुई थी। राजमहल को दुल्हन की तरह सजा दिया गया। नगर की सड़कें और मुख्य भवन भी दिवाली की तरह जगमगा रहे थे। जनता खुशी से नाच उठी। महाराज इंद्रसेन खुशी से फूले नहीं समा रहे थे। वीरान राजमहल की दीवारों से नन्हे राजकुमार का रुदन टकराकर हर्ष का संदेश बन गया। राजमहल के सभी लोग और जनता राजकुमार की किलकारे सुनने को तरस गए थे। महाराज निराश से हो गए थे। कई लोगों ने राज्य का उत्तराधिकारी पाने के लिए महाराज से दूसरे विवाह का प्रस्ताव भी रखा था। पहले तो महाराज नहीं माने, परंतु पुत्र रत्न की लालसा ने उन्हें दूसरी शादी के लिए सोचने पर विवश कर दिया। अभी शादी अन्यत्र तय भी नहीं हुई थी कि समाचार मिला, महारानी सुप्रिया गर्भवती हैं और इस संदेश ने तो जैसे महाराज के पंख लगा दिए। महाराज ने निर्धनों को दान दिया, ब्राह्मणों और मुनियों को आमंत्रित किया और उनको स्वर्ण मुद्राएं दान देकर आशीर्वाद प्राप्त किया। तभी वहां एक ऐसा मुनि आया जिसे देखकर महाराज चौंक पड़े। बात यह थी कि जब महाराज अचानक दूसरे विवाह के लिए तैयार हो गए तो एक दिन यह मुनि महाराज के पास आए थे। महाराज ने अपने समीप ही उच्च आसन देकर मुनिवर से अपनी समस्या कही थी। मुनिवर ने सब कुछ सुना, ध्यानमग्न हो गए। सभी को श्वेत जटाओं और दाढ़ी वाले तेजस्वी मुनि की मूर्ति अत्यंत ही सौम्य लग रही थी। सभी मन ही मन नतमस्तक हो गए। फिर अचानक एक मधुर वाणी सुनाई दी, राजन, महारानी सुप्रिया को बुलाओ। राजा की आज्ञा पर तुरंत सेवक दासियां दौड़ पड़ी और महारानी को संदेश दिया। महारानी ने कहा, स्नान करके हम उपस्थित होते हैं। दासियां यह संदेश लेकर दरबार में आई तो उनका मुख आश्चर्य से खुला का खुला रह गया। महारानी सुप्रिया स्वच्छ और सफेद परिधान में खिली कली सी मुनिवर के चरणों में हाथ जोड़कर बैठी थी। उनकी पलकें बंद थीं और एक दिव्य प्रकाश किरण मुनिवर के मस्तिष्क से निकलकर महारानी पर गिर रही थी। सभी मंत्रमुग्ध थे। तभी महारानी के अधर में कंपन हुआ। कमल से गुलाबी पंखुड़ियां हिली और जैसे कोयल कूक उठी।
मुझे स्वीकार है स्वामी। और फिर जैसे भूचाल सा आ गया हो। महारानी अपने स्थान पर नहीं थी। दरबार में जैसे होली का दृश्य उपस्थित हो गया। चारों ओर गुलाल ही गुलाल, हर रंग की गुलाल। जब तक गुलाल की होली समाप्त हुई, मुनिवर का आसन खाली था। महाराज और सभी दरबारी एक स्वर में कह उठे, मुनिवर आपको प्रणाम। कुछ ही दिनों में महाराज को समाचार मिल गया कि महारानी गर्भवती हैं। महाराज ने अब दूसरी बार मुनिवर को देखा था। वह फौरन सिंहासन को छोड़कर नीचे उतर आए और मुनि के चरण स्पर्श करके उनको सिंहासन पर बैठाया और स्वयं उनके चरणों में बैठ गए। मुनिवर ने राजा को आशीर्वाद देते हुए कहा, वत्स, तुम सुखी रहो। इस सिंहासन पर जब कोई कुपात्र बैठेगा यह कांतिहीन हो जाएगा और इसका सही उत्तराधिकारी ही इसकी कांति वापस ला सकेगा। अतः अपना सिंहासन किसी भी अयोग्य को मत सौंपना। जो आज्ञा मुनिवर, आपके आशीर्वाद से ही इस राज्य को उत्तराधिकारी मिला है। तुम्हारा कल्याण हो, कहकर मुनिवर पवन में समा गए और सिंहासन एक अपूर्व ज्योति से चमक उठा। सिंहासन पर जड़े मानिक पुखराज से सबकी आंखें चुंधिया गई थी। सभी समझ गए थे यह मुनिवर का प्रताप है और राज्य के उत्तराधिकारी के लिए उनकी भेंट है। जनता दूने जोश से राजकुमार के जन्म की खुशियां मनाने लगी। जब उन्हें यह मालूम हुआ कि कोई अज्ञात मुनि राज्य के सिंहासन को एक अमूल्य ज्योति प्रदान कर गए हैं, यह राज्य के लिए एक शुभ लक्षण था। महाराज इंद्रसेन जनता की सुविधाओं का पूरा ध्यान रखते थे। उनके राज्य में सभी को न्याय प्राप्त था। राजकुमार के जन्म और सिंहासन के परिवर्तन के बाद तो जैसे राज्य में सुख और वैभव का ज्वर उमड़ पड़ा। सभी लोग चैन की बंसी बजा रहे थे। तभी जैसे सबके चेहरे मुरझा गए। रानी सुप्रिया अचानक बीमार हो गई। राजकुमार अभी नौ ही दिन का हुआ था। राज्य के सारे प्रसिद्ध वैद्य हार गए। किसी को भी समझ में रोग नहीं आया। रानी सुप्रिया राजा को मना करती रही कि किसी भी वैद्य को बुलाने से कुछ नहीं होगा, परंतु महाराज अपनी प्रिय रानी की पीड़ा नहीं देख सकते थे। तेरहवें दिन रानी की हालत बहुत खराब हो गई। महाराज रानी के पास बैठे थे और उनकी आंखों से आंसू टपक रहे थे। महारानी पीड़ा से कराहती तो राजा के हृदय पर बिजली से गिर पड़ी। रुंधे गले से महाराज ने मंत्री को कहा, जाओ महामंत्री, पृथ्वी के किसी भी कोने से वैद्य ढूंढ कर लाओ जो हमारी महारानी को अच्छा कर दे। ढिंढोरा पेड़ दो कि हम अपना आधा राज्य उसे सौंप देंगे। जाओ महामंत्री जाओ, अब हमसे सहा नहीं जाता। मंत्री सर झुकाए खड़े रहे। उनकी आंखों से भी गंगा जमुना बह रही थी। जानते थे कि रानी को सिवा भगवान के कोई नहीं बचा सकता। महाराज भगवान की मूर्ति के चरणों में गिर पड़े और फूट फूट कर रोने लगे। हे भगवान, तूने यह क्यों किया? राज्य का उत्तराधिकारी देकर हमसे हमारा सर्वस्व छीना है। यह किस पाप की सजा है? स्वामी, तू मेरा जीवन ले ले, परंतु हमारी रानी का जीवन दान दे दे। हे प्रभु। तभी महारानी कराही और महाराज को अपने पास बुलाया। राजा दौड़कर रानी के पास पहुंचे। रानी ने धीरे धीरे कहा, स्वामी, विलाप मत कीजिए, मुझे तो जाना ही है, यह तो होनी ही थी। यह आप क्या कह रही हैं महारानी? मैं सच कह रही हूं, मैंने राजकुमार के बदले अपना जीवन दिया है। याद कीजिए वो दिन जब मुनिराज के सम्मुख मैं हाथ जोड़े बैठी थी और एक दिव्य प्रकाश मुनिवर से निकलकर मुझ में समा रहा था। उन्हीं प्रकाश किरणों के माध्यम से मुझसे मुनिराज ने पूछा था कि देवी, पुत्र रत्न की प्राप्ति के बदले तुम्हें अपना जीवन देना होगा। विधाता ने तुम्हारी कोख में कोई संतान नहीं लिखी, लेकिन अगर तुम अपना जीवन पुत्र जन्म के बाद दो तो राज्य का उत्तराधिकारी पैदा हो सकता है, जो निडर, साहसी, बुद्धिमान, सुंदर, तेजस्वी और शौर्य की प्रतिमा होगा। ऐसा गुणवान बालक इस राज्य का उत्तराधिकारी हो सकता है। परंतु जैसा कि मैंने अभी कहा है कि इसके बदले तुम्हें, और मैंने उत्तर दिया था, मुझे स्वीकार है स्वामी। महाराज और मंत्रीवर के कानों में उस दिन के शब्द गूंज उठे। मंत्री ने मन ही मन कहा, तुम धन्य हो देवी। रानी ने आगे कहा, तब से मैं जानती थी कि राजकुमार के जन्म के बाद मुझे विदा होना है। राजा ने कहा, तुमने यह पहले क्यों नहीं कहा देवी? हमसे क्यों छिपाया? मैं राज्य के हर्षोल्लास में विष नहीं घोलना चाहती थी। मैं यही चाहती थी कि राजकुमार के जन्म की राज्य में खुशियां मनाई जाएं, जिसे मैं अपनी आंखों से देखूं। ईश्वर ने मेरी इच्छा पूरी कर दी। अब मैं अपनी यात्रा आराम से कर सकूंगी।
ऐसा मत कहो महारानी, हमारा कलेजा फटा जा रहा है, हम पागल हो जाएंगे। राजा ने सिर के बाल नोचते हुए कहा, धीरज रखिए स्वामी, अभी तो आपको राजकुमार को योग्य बनाना है, परंतु आप मुझे वचन दीजिए कि मेरे लाल को आप अपने से कभी अलग नहीं करेंगे, उसे कभी दुखी नहीं करेंगे। हमारे बेटे को हम दिल से लगा कर रखेंगे प्रिय, परंतु तुम हमें छोड़कर मत जाओ। हमारे बेटे को ही तुम्हारी सबसे अधिक आवश्यकता होगी सुप्रिय। रानी के अधरों पर एक तीक्ष्ण मुस्कान नाच उठी। दूसरे ही क्षण पूरा शरीर निर्जीव हो गया। पूरे राज्य में दुख की घटा छा गई। महारानी की बीमारी से राज्य भर के लोग तो ऐसे भी दुखी थे, परंतु रानी के निधन से सारे राज्य में शोक की लहर दौड़ गई। सभी विलाप करने लगे जैसे उनसे उनका अपना कोई बिछड़ गया हो। धीरे धीरे रानी का शोक कम होता गया। महाराज इंद्रसेन राजकाज में और राजकुमार के पालन पोषण की ओर अधिक ध्यान देने लगे, परंतु इतने छोटे बच्चे का सही ढंग से केवल माता ही पोषण कर सकती है। वह सोचा करते, रानी उनके जीवन में एक रिक्तता भर गई है। हर क्षण एक उदासी उनको घेरे रहती थी। कई दासियां नन्हे राजकुमार की देखभाल के लिए नियुक्त थी। इधर मंत्रीवर ने कुछ दिनों से महाराज को फिर नई शादी की सलाह दी। उन्होंने कहा, महाराज, इतने छोटे बच्चे को पालना इन दासियों के वश की बात नहीं। कोई राजघराने की कुलीन स्त्री ही उचित पालन पोषण कर सकती है, और अभी तो आपकी आयु भी अधिक नहीं है। आपका अकेलापन आपको अंदर ही अंदर खा जाएगा। महाराज, उचित यही है कि आप पुनः विवाह कर लें, इसी में राजकुमार की भी भलाई है। राजा सोचने लगे। भविष्य की सभी संभावनाएं उनके समक्ष नाच उठी। अगर नई रानी ने राजकुमार को उचित स्थान नहीं दिया और सौतेला व्यवहार किया तो क्या होगा? जिस बालक को सुखी रखने का वचन उन्होंने स्वर्गवासी रानी को दिया है, तब उसका क्या होगा? राजा का मौन देखकर मंत्रीवर ने फिर कहा, क्या है महाराज की कन्या मेरी नजर में है, आपकी आज्ञा की देर है। महाराज ने अपनी समस्या मंत्री के सामने रख दी। मंत्री ने कहा, आप ऐसा क्यों सोचते हैं? रानी अच्छी भी तो हो सकती है जो राजकुमार को अपने दिल से लगा रखे और अपना सारा स्नेह उन पर डाल दे। अगर ऐसा नहीं हुआ तो क्या होगा मंत्रीवर? रानी के अच्छे होने पर तो सारी समस्या वैसे ही हल हो जाती है, परंतु आप चिंता मत कीजिए राजन, ईश्वर पर पूरा भरोसा रखिए। आप तो आज्ञा कीजिए, बाकी सब मुझ पर छोड़ दीजिए। मंत्री ने विश्वास दिलवाया।
हमें सोचने का अवसर दे मंत्रीवर, मैं कल फिर सेवा में उपस्थित होऊंगा। मंत्रीवर चले गए। महाराज रात भर बहुत चिंतित रहे। अगर रानी ने राजकुमार का स्वीकार नहीं किया तो क्या होगा? काफी देर सोचने के बाद उन्होंने यही निष्कर्ष निकाला कि वह क्यों गलत सोचे। ईश्वर की कृपा से रानी राजकुमार को दिल से भी तो लगा सकती है। क्या अच्छे लोग इस संसार में नहीं हैं? और फिर राजकुमार पर तो मुनिवर श्वेत का हाथ है। उन्होंने दूसरे विवाह का प्रस्ताव स्वीकार कर लिया। अभी राजकुमार केवल छह माह का हुआ था और इसी अवसर पर महाराज ने नामकरण भी करा दिया था। नाम रखा गया युवराज अजय सेन। बड़े धूमधाम के साथ महाराज का विवाह राजकुमारी अंजलि के साथ हो गया। आते ही नई रानी अंजलि ने राजकुमार को हाथों हाथ लिया। रानी उसे बिल्कुल अपने पुत्र के समान रखती। युवराज अजय भी रानी से बहुत हिल मिल गया। अजय को रानी स्वयं हाथों से दूध पिलाती, स्नान कराती, आकर्षक कपड़े पहनाकर महाराज की गोद में दे देती और कहती, लीजिए स्वामी, अपने लाडले को देखिए कितना सुंदर लग रहा है। आहा, कहीं नजर न लग जाए मेरे लाल को। फिर महाराज की गोद से लेकर टीका लगाती और लोरी सुनाकर सुलाती। फिर जब राजा के शयन कक्ष में आती तो महाराज उन्हें अंक में भरकर कहते, अंजलि, तुमने हमारा बहुत बड़ा बोझ हल्का कर दिया। और फिर पुलकित होकर कहते, हम तुम्हारा एहसान कभी नहीं भूल सकते। रानी महाराज के मुख पर हाथ रख देती, ऐसा मत कहिए स्वामी, यह तो मेरा कर्तव्य है, आपके चरणों में आकर मैं धन्य हो गई और युवराज को पाकर तो मैं फूल ही नहीं समाती। महाराज युवराज से निश्चिंत होकर राजकाज में लग गए। समय व्यतीत होता गया। राजा की कुशलता से जनता पूर्ण रूप से सुखी हो गई। प्रत्येक व्यक्ति राजा का गुणगान गाता नजर आता। जिन किसानों के पास जमीनें नहीं थीं, उन्हें मुफ्त जमीनें राज्य की ओर से दे दी गईं। राज्य क्रय विक्रय का मुख्य केंद्र बन गया। दूर दूर से व्यापारी आते और संतुष्ट होकर लौट जाते। राजा जनता को सुखी देखकर स्वयं भी खुश होते और मंत्रीवर से सलाह लेकर राज्य को और भी खुशहाल बनाने की योजनाएं बनाते। इसी प्रकार समय का चक्र चलता रहा और इस बीच नई महारानी अंजनी ने एक पुत्र को जन्म दिया।
राज्य में फिर से आनंद मनाया गया। इस अवसर पर महाराज ने मुनिवर श्वेत की बहुत प्रतीक्षा की। उन्हें पूर्ण विश्वास था कि अंतर्मयी महामुनि अवश्य पधारेंगे। रानी को भी राजा के द्वारा मुनिवर के विषय में सब कुछ मालूम हो गया था, सो उन्होंने भी दर्शन की इच्छा से प्रतीक्षा की, परंतु मुनिवर नहीं आए। छोटे राजकुमार का नाम चंद्रसेन रखा गया। युवराज अजय की पांचवीं वर्षगांठ पर राज्य में उत्सव मनाया गया। राज दरबार में एक सुंदर नृत्य की नृत्य कर रही थी। प्रत्येक कोण पर दरबारियों के मुख से वाह वाह निकल रही थी। नृत्य की बहुत ही दक्ष थी। दोनों राजकुमार, महारानी और महाराज भी नृत्य का आनंद उठा रहे थे। तभी ऐसा लगा जैसे नृत्यकी की ताल फीकी पड़ गई हो, घुंघरुओं में घुन लग गया हो, तबले उतर गए हों। सभी चौंक पड़े। नर्तकी का चेहरा उतर गया। उसे आश्चर्य हो रहा था, उसके पांव क्यों नहीं उठ रहे। सभी स्तब्ध थे। तभी बहुत ही मधुर घुंघरू की ध्वनि सुनाई दी। संगीत की एक चादर तन गई। ऐसा लगा जैसे कोई नर्तकी सधे हुए पगों से चली आ रही हो। सभी की दृष्टि एक स्थान पर केंद्रित हो गई। मृदंग के बजने का स्वर सुनाई दिया और अंतिम थाप पर लाल परिधान में लिपटी हुई और मोती माणिक जड़े हुए स्वर्ण आभूषणों से चमकती हुई एक अप्सरा प्रकट हुई। सभी का मुख आश्चर्य से खुला था। अप्सरा के हाथ में रत्न जड़ित एक सोने की थाली थी जिसमें एक बांसुरी रखी थी। अप्सरा ने महाराज, महारानी और युवराज की ओर झुककर प्रणाम किया और कहा, महाराज और महारानी को मुनिवर श्वेत की ओर से युवराज की पांचवीं वर्षगांठ की शुभकामनाएं। सब चकित थे। वाणी क्या थी, जैसे किसी ने सरोद के तार छेड़ दिए हों। महाराज ने कहा, ऐ संगीतमय स्वर कोकिला, हम तुम्हें नहीं जानते, फिर भी इतना अवश्य ज्ञात है कि तुम मुनिवर श्वेत की शक्ति हो। उन्हें हमारा प्रणाम कहना। और क्या आज्ञा है? यह बांसुरी मुनिवर ने युवराज की वर्षगांठ पर भेंट स्वरूप भेजी है। आज्ञा हो तो इसे राजकुमार को दे दूं। हाँ हाँ अवश्य सुंदरी, महाराज ने कहा। अप्सरा राजकुमार की ओर बढ़ी। वातावरण में फिर संगीत गूंज उठा। उसने झुककर राजकुमार को प्रणाम किया और थाली आगे बढ़ा दी। राजकुमार ने थाली ली और महाराज की ओर बढ़ गया। इसे छूकर मुझे आशीर्वाद दीजिए।
महाराज ने बांसुरी को छुआ और युवराज को आशीर्वाद दिया। फिर युवराज रानी अंजलि के पास आए और वही शब्द दोहराए। रानी अंजलि ने बांसुरी को छुआ और माथे पर प्यार की मोहर अंकित करते हुए कहा, जुग जुग जियो मेरे लाल। युवराज, अब इस बांसुरी को अपने अधर चूमने का अवसर दीजिए, अप्सरा ने कहा। युवराज ने महाराज और महारानी की ओर देखा, दोनों ने हामी भर दी। ज्यों ही युवराज ने बांसुरी में फूंक मारी, बांसुरी से स्वर्गमय स्वर निकला। हर ओर रंग बिरंगे फूलों की पत्तियां उड़ने लगी, सभी झूम गए। राजकुमार पल के मूंदे तन्मयता से बांसुरी बजा रहा था। अचानक युवराज ने बांसुरी बंद कर अप्सरा की ओर देखा, परंतु वह वहां नहीं थी। महाराज को छोड़ सभी को बहुत आश्चर्य हुआ। पहले नाचने वाली नर्तकी को महाराज ने उचित पुरस्कार देकर विदा किया। दरबार खत्म होने पर सभी दरबारी भी आज की विशेष चर्चा करते हुए चले गए। महाराज ने ज्ञानी अध्यापक दोनों राजकुमारों के ज्ञान देने के लिए रखे। शस्त्र विद्या के लिए कुशल गुरु रखे गए। दोनों कुमार मन लगाकर अध्ययन करने लगे। युवराज अजय की असाधारण लगन और बुद्धि ने शीघ्र ही सबको चकित कर दिया। थोड़े समय में ही अस्त्र शस्त्र का शिक्षण देने वाले गुरु महाराज के दरबार में उपस्थित हुए और कहने लगे, महाराज, जो कुछ कला हमारे पास थी हम युवराज को दे चुके हैं। अब इसके आगे हमारा वश नहीं। युवराज हमसे सीखे, परंतु हमको ही पीछे छोड़ दिया। कथा में बने रहें। Dev Vaani चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और कथा को लाइक जरूर करें।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।